सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट video सबसे पहले देखने के लिए।
Hello friends, welcome to E N T Gurgaon dot com. मैं हूं doctor Manish Prakash, senior E N T consultant, mayomhospital Gurgaon से। आज हम आप लोगों से बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम के बारे में बातचीत करेंगे, tonsils और adenoids. Tonsils और adenoids हमारे बॉडी में लिम्फॉइड ऑर्गन्स होते हैं जो सब लोगों के गले में होते हैं और नाक के पीछे वाले हिस्से में होते हैं। ये बॉडी के लिए एक अलार्म सेंसर का काम करते हैं। जब भी बॉडी में कोई इन्फेक्शन मुंह के ज़रिए या नाक के ज़रिए जाता है तो इसको ये डिटेक्ट करके बॉडी के इम्यूनिटी को ट्रिगर करते हैं। कभी-कभी हम देखते हैं कि ये अलार्म सिस्टम में प्रॉब्लम आ सकती है क्योंकि इसमें इन्फेक्शन कोलोनाइजेशन हो सकता है, माने कि इन्फेक्शन वहाँ पे घर बना के बैठ सकता है और इसके वजह से हम देखते हैं कि ग्लैंड्स का साइज़ भी सूज सकता है, बड़ा हो सकता है और इसके वजह से हम देखते हैं गले में दर्द रहना, बार-बार बुखार आना या नाक बंद हो जाना, रात में मुंह खोल के सांस लेना या फिर गले में गांठें बन जाना, इस तरह के सिम्टम्स भी मिल सकते हैं। अक्सर हम देखते हैं कि छोटे बच्चों में ये प्रॉब्लम हो जाती है जब उनको बार-बार गले में दर्द हो जाना, बुखार हो जाना होता है, वो खाना नहीं खा पाते, वो स्कूल नहीं जा पाते, रात में जब सोते हैं तो उनका मुंह खुल जाता है और खर्राटे जैसी आवाज़ आने लगती है और उनकी रात की नींद अक्सर दूभर हो जाती है, रात भर वो करवट बदलते रहते हैं और ठीक तरीके से सो नहीं पाते। जब इस तरह की समस्या होती है तो हम लोग बच्चों को एंटीबायोटिक की दवाइयाँ, नाक में स्टीम इनहेलेशन, नाक में नेज़ल स्प्रे, इस तरह की दवाइयाँ देते हैं जिससे कि ये इन्फेक्शन क्लीन अप हो जाए और इनका साइज़ वापस से नॉर्मल की तरफ हो जाए और बच्चा अपने सारे सिम्टम्स से रिलीव हो जाए। कई बार हम देखते हैं सारे ट्रीटमेंट के बावजूद भी ये ग्लैंड्स बढ़े हुए रह जाते हैं और बॉडी को ये प्रॉब्लम क्रिएट करने लगते हैं। ऐसी अवस्था में इन ग्लैंड्स को निकाल देना ही बॉडी के लिए सही रहता है। इस प्रोसीजर को हम लोग tonsillectomy और adenoidectomy का नाम देते हैं। आइए तो जानते हैं tonsillectomy और adenoidectomy कैसे करा जाता है और इसके क्या-क्या फ़ायदे और नुकसान हो सकते हैं। Tonsils के निकालने के ऑपरेशन को हम लोग tonsillectomy कहते हैं और कन्वेंशनली इस ऑपरेशन को हम लोग कोल्ड स्टील मेथड से करते हैं। कोल्ड स्टील माने कि हमारे जो स्टील के इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं इससे होल्ड करके इनको डिसेक्ट करके और फिर सिज़र से कट करके बॉडी से रिमूव कर दिया जाता है। और अगर कोई ब्लीडिंग वगैरह भी होती है तो उसको हम लोग हीट जनरेटिंग कॉटरी से सील कर देते हैं जिससे वहाँ पे ब्लीडिंग वगैरह रुक जाए।
इस प्रोसेस से कई बार हम देखते हैं कि गले में छाले जैसे पड़ सकते हैं या फिर हम देखते हैं कि बॉडी में अल्सर्स बनने की वजह से रिकवरी का प्रोसेस लंबा हो सकता है, गले में दर्द रहना, खाना नहीं खा पाना की प्रॉब्लम हो सकती है। इस तरह की प्रॉब्लम को अवॉइड करने के लिए आजकल हमारे पास लेटेस्ट टेक्नोलॉजी, जिसे हम लोग कोबलेशन टेक्नोलॉजी कहते हैं, इसकी सुविधा अवेलेबल है। कोबलेशन टेक्नोलॉजी माने कि कंट्रोल्ड एब्लेशन वाली टेक्नोलॉजी एक ऐसी नई तरह की टेक्नोलॉजी है जिसमें कि हम रेडियो फ्रिक्वेंसी के द्वारा प्लाज्मा जनरेशन करते हैं एक वॉन्ड में, और ये वॉन्ड से जो प्लाज्मा बनता है ये हमारे बॉडी के जो टिश्यूज़ होते हैं उनके इंटरसेलुलर बॉन्ड्स को पिघला देता है, जिसकी वजह से हमारा जो डिजीज़ टिश्यू होता है वो हमारे नॉर्मल टिश्यू से अलग हो जाता है। और ऐसा बहुत ही मिनिमल ब्लीडिंग के साथ, बहुत ही मिनिमल पेन के साथ और बहुत ही मिनिमल कोलेटरल डैमेज के साथ हो सकता है। जब आसपास का जो टिश्यू का टेम्परेचर होता है वो नॉर्मल रहता है, वो बढ़ता नहीं है, एंड जिस वजह से हम देखते हैं कि हमारे बॉडी में पेन कम होता है, रिकवरी फास्टर होती है और हम जल्दी से अपनी नॉर्मल एक्टिविटीज़ और खाने पीने की तरफ वापस जा पाते हैं। Thank you.